गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं Sita Soni, assistant professor department of zoology, government PG college Sujangarh. आज हम बीएससी पार्ट सेकंड की जो सेकंड बुक है उसकी फिफ्थ यूनिट के ऊपर डिस्कशन कर रहे हैं, lymphocytes के ऊपर। तो lymphocytes क्या होती है, देखिए, प्रतिरक्षा प्रतिक्रियाओं के लिए उत्तरदायित्व श्वेत रुधिर कोशिकाएं या डब्ल्यूबीसी lymphocyte कहलाती है। तो वे डब्ल्यूबीसी जो कि प्रतिरक्षा प्रतिक्रियाएं करती है, इन डब्ल्यूबीसी को ही हम lymphocyte कहते हैं। Lymphocyte छोटी व गोल कोशिकाएं होती है जो परिधीय रुधिर लसिका और लिम्फोइड ऑर्गन्स एवं अन्य ऊतकों में पाई जाती हैं। रुधिर में lymphocyte कुल ल्यूकोसाइट का 20 से 45% भाग बनाती है, जबकि लसिका और लसिकीय अंगों में यह प्रमुख कोशिकाएं होती हैं। साइज की इसी इसकी बात करें हम तो साइज में तीन प्रकार की lymphocyte होती है। छोटी जो कि 5 से 8 माइक्रोन की, मध्यम जो कि 8 से 12 माइक्रोन की और बड़ी जो कि 12 से 15 माइक्रोन की कोशिकाएं होती है। छोटी lymphocyte संख्या में सबसे अधिक होती है। इनमें गोल एवं सघन केंद्रक पाया जाता है। केंद्रक में हेटेरोक्रोमेटिन अधिक होता है। इसका जो केंद्रिका है या न्यूक्लियोलस है वो छोटा होता है। कोशिका द्रव्य उपांतों में केंद्रक के चारों ओर होता है, जिसमें राइबोसोम छितरे हुए पाए जाते हैं। कोशिका द्रव्य जो है वो बेसोफिलिक होता है। इसमें एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का अभाव पाया जाता है। अन्य कोशिकांग जैसे लाइसोसोम, डिप्लोसोम केंद्रक के समीप होते हैं एवं इसके चारों ओर गोल्जी काय और माइटोकॉन्ड्रिया पाए जाते हैं। मध्यम आकार की lymphocytes के केंद्रक में केंद्रिका बड़ी होती है। इसमें यूक्रोमेटिन अधिक पाया जाता है। दो प्रकार का केंद्रक में क्रोमेटिन पदार्थ होता है, यूक्रोमेटिन और हेटेरोक्रोमेटिन। इसमें यूक्रोमेटिन अधिक होता है। कोशिका द्रव्य में राइबोसोम की संख्या अधिक होती है, जिससे यह बेसोफिलिक होता है। स्वतंत्र राइबोसोम इसमें बिखरे हुए होते हैं। गोल्जी काय बड़ी और माइटोकॉन्ड्रिया एवं लाइसोसोम इसमें पाए जाते हैं। Lymphocyte अपनी आयु के अनुसार दो प्रकार की होती है, अल्पायु वाली और दीर्घायु वाली। Lymphocyte मनुष्य के मनुष्य में अल्पायु वाली lymphocyte की लगभग दो सप्ताह होती है और दीर्घायु वाली जो lymphocyte है इसकी आयु तीन वर्ष तक होती है या तीन वर्ष से अधिक होती है। अल्पायु वाली lymphocyte प्रतिरक्षा क्रिया के लिए प्रभावी कोशिकाएं होती है, जबकि दीर्घायु वाली lymphocyte जो है स्मृति कोशिकाओं के रूप में संग्रहित रहती है, क्योंकि इसकी आयु जो है तीन वर्ष से अधिक होती है। दो प्रकार की lymphocyte, बी lymphocyte और टी lymphocyte पाई जाती है।
प्रतिरक्षा प्रतिक्रियाओं के लिए दो प्रकार के Lymphocyte जो आकार की दृष्टि में समान परंतु कार्य की दृष्टि से ये भिन्न भिन्न होती है। बी Lymphocyte ह्यूमोरल प्रतिरक्षा या प्रतिरक्षा मध्यता मध्यस्थता प्रतिरक्षा या ह्यूमोरल इम्यूनिटी के अंदर भूमिका निभाती है, जबकि टी Lymphocyte जो है वो सील मीडि सेल मेडिएटेड इम्यूनिटी में विशिष्टीकृत होती है। Lymphocyte की उत्पत्ति जो है बहुसक्त रक्तोत्पादक स्तंभ कोशिकाओं के द्वारा होती है, प्लूरोपोटेंट हीमोपोएटिक स्टेम सेल्स के द्वारा होती है, जो सभी रुधिर कोशिकाएँ बनाती हैं। स्तंभ कोशिकाएँ फीटस के यकृत और वयस्कों में अस्थि मज्जा में स्थित होती हैं। ये हम जानते हैं कि फीटस जो होगा, गर्भ जो होगा, उसमें स्टेम सेल के यकृत स्टेम सेल और वयस्कों में जो है वो अस्थि मज्जा में ये कोशिकाएँ पाई जाती है। इसकी संतति में से कुछ रुधिर के माध्यम से थाइमस में पहुँच जाती है। थाइमस में ये कोशिकाएँ जो है जाने के बाद टी Lymphocyte कोशिकाएँ कहलाती हैं, जबकि पक्षियों में फेब्रोसी प्रपुटी में Lymphocyte का विभेदन होता है तो ये Lymphocyte बी Lymphocyte कहलाती है। स्तनधारियों में बर्सा नहीं होता, अतः संभवतः बी Lymphocyte का विभेदन जो है वो यकृत या अस्थि मज्जा के अंदर ही होता है। Lymphocyte के उत्पादन उत्पादन से संबंधित होने के कारण थाइमस और बर्सा केंद्रीय लसिका ऊतक कहलाती है। केंद्रीय लसिका ऊतक से रुधिर द्वारा Lymphocyte परिधीय लसिका ऊतकों में पहुँच जाती है, जैसे कि परिधीय लसिका ऊतक ये हैं, जैसे कि प्लीहा, लसिका पर्व, आंत्र इत्यादि। बी Lymphocyte जो है वो लसिका पुटकों में तथा टी Lymphocyte जो है वो पैराकोर्टिकल क्षेत्रों में उपस्थित होती है। Lymphocyte जो है इस प्रकार से ये जो इसकी स्थिति है और ये कार्य करती है। इसके बाद में क्लोन ऑफ Lymphocyte या Lymphocyte का एक पूर्वजक या एक पुंजक। तो क्लोन ऑफ Lymphocyte शरीर की कई लाख विभिन्न प्रकार की पूर्वोत्पादक बी Lymphocyte और इतनी ही टी Lymphocyte होती है जो सक्रियण के उपरांत अतिविशिष्ट एंटीबॉडीज या टी सेल्स उत्पन्न करने में सक्षम होती है। इनमें से प्रत्येक पूर्वोत्पादक Lymphocyte केवल एक ही प्रकार की प्रतिरक्षी या एक ही प्रकार की टी कोशिकाएँ बनाने में सक्षम होती है।
सिर्फ एक विशिष्टीकृत एंटीजन को इन एंटीजन ही इनसे इनको सक्रिय कर सकता है, यानी एक विशिष्ट एंटीजन को जो है इनको सक्रिय करता है। जब एक विशिष्टीकृत एंटीजन अपनी विशिष्टीकृत Lymphocyte को उद्दीपित या सक्रिय करता है तो उसके पश्चात वह Lymphocyte गुणन कर अपनी संतति बनाती है। अगर वह बी Lymphocyte है तो उसकी संतति प्रतिरक्षी स्रावित करेगी, यदि वह टी Lymphocyte है तो उसकी संतति प्रतिरक्षी स्रावित करेगी। यदि वह टी Lymphocyte है तो उसकी संतति सुग्राहित टी कोशिकाएँ सेंसिटाइज जो टी सेल जो है वो होती है। सभी विभिन्न प्रकार की Lymphocyte ऐसा समूह है जो एक विशेष प्रकार की विशिष्टीकृत प्रतिरक्षी या टी कोशिका बनाने में सक्षम होती है। लिम्फोसाइट्स का क्लोन कहलाती है। प्रत्येक क्लोन एक विशिष्ट प्रकार के एंटीजन के लिए अनुक्रिया दर्शाता है। Lymphocyte के क्लोन में में से कुछ तो प्रतिरक्षा अनुक्रिया हेतु प्रभावी कोशिकाओं में विभेदित हो जाती है और कुछ मेमोरी सेल्स बना लेती है। दूसरी बार जब समान प्रतिजन का जो रोगजनक है शरीर में संक्रमण करता है तो ये मेमोरी सेल जो है वो एंटीजन एंटीबॉडी क्रिया या प्रतिरक्षी अनुक्रिया के लिए सक्षम होती है। इस प्रकार से ये अपना कार्य जो है वो करती है और लिम्फोसाइट्स के कई क्लोन बना सकती है। बी लिम्फोसाइट्स बी Lymphocyte की उत्पत्ति जो है अस्थि मज्जा में स्थित स्टेम सेल्स के द्वारा होती है। पक्षियों में इसकी उत्पत्ति जो है बर्सा ऑफ फेब्रिसिस में या फेब्रिसी प्रपुटी में होती है। स्तनधारियों में फेब्रिसी प्रपुटी नहीं पाई जाती है, परंतु इसके समान अंग जो है वो <clears throat> इसका जो संसाधन जो है या इसका निर्माण जो है स्तनधारी प्राणियों में यकृत या अस्थि मज्जा में किया जाता है। विभेदन के उपरांत बी Lymphocyte कोशिकाएँ जो हैं रुधिर के माध्यम से परिधीय लसिका ऊतकों जैसे प्लीहा, लसिका पर्व आदि में पहुँच जाती है। लसिका पर्व में यह सतही वलकुट और प्लीहा में वाइट पल्प में पुटकों के रूप में व्यवस्थित रहती है। कुल Lymphocyte का 15 से 30 प्रतिशत भाग बी Lymphocyte का होता है। साइज में बी Lymphocyte 5.8 माइक्रोन व्यास की होती है। बी Lymphocyte की सतह पर इम्यूनोग्लोबुलिन पाए जाते हैं। इनकी प्लाज्मा झिल्ली पर इम्यूनोग्लोबुलिन जी के एफ सी भाग ग्राही और सक्रिय पूरक घटक C three D, C three B की ग्राही उपस्थित होते हैं। जब एक बी Lymphocyte अपने विशिष्ट एंटीजन के संपर्क में आती है तो वह सक्रिय हो जाती है और वह तेजी से विभाजित होकर अपनी संतति कोशिकाएँ उत्पन्न करती है। सक्रिय बी Lymphocyte के बार बार विभाजन से उत्पन्न बी Lymphocyte की संतति स्थान बी Lymphocyte का समूह है, बी कोशिकाओं के क्लोन कहलाता है। बी Lymphocyte एक क्लोन बी Lymphocyte का जो एक क्लोन है, इनमें से कुछ कोशिका विभेदित होकर प्लाज्मा सेल्स बना लेती है और कुछ कोशिकाएँ जो हैं मेमोरी सेल में परिवर्तित हो जाती हैं। और कुछ समय पश्चात यदि संक्रमण होता है तो ये मेमोरी सेल प्रतिरक्षी उत्पन्न करने में सक्षम होती है। इस प्रकार से बी लिम्फोसाइट्स का परिवर्तन होता है। इस प्रकार से बी लिम्फोसाइट्स का परिवर्तन हम मॉडल के रूप में देखें तो स्तंभ कोशिकाएँ पूर्व बी कोशिकाओं में परिवर्तित होती है, जो अपरिपक्व बी कोशिकाओं में और परिपक्व बी लिम्फोसाइट्स में परिवर्तित हो जाती है। और ये दो भागों में यानी मेमोरी बी लिम्फोसाइट्स और प्लाज्मा सेल्स के अंदर परिवर्तित हो जाती है, विभेदित हो जाती है। नेक्स्ट आपके है इसके अंदर टी Lymphocyte और इसका परिवर्तन और विकास कैसे होता है, ये हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कशन करेंगे। Okay students, have a nice day, thank you.